देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के आहवान पर देश भर में हर घर तिरंगा अभियान के चलते देश का प्रतेक नाकरी, राष्ट के प्रती विष्टा भाव दिखाते हुए अपने घरों एवं कार्यालियों में तिरंगा फहरा कर राष्ट भक्ति का संदेश दे रह हैं इसी के जलते देश के ग्रिह मंत्री अमिति शाह ने भी अपने आवास पर तिरंगा लहरा कर देश की आजादी के लिए अपना सर्वस्व अर्पन करने वाले नायकों को याद किया और देश्वासियों को अठेटरवे स्वतंतरता दिवस की हार्तिक बधाई एवं शु इस दोरान उन्होंने कहा कि ये बंटवारा जमीन की सीमाओं का बंटवारा नहीं बलकि हमारे दिलों और भावनाओं का बंटवारा था नई पीडियों को आपसी प्यार भाईचारे और सत्भावना के सीख देने के लिए कुरुक्षेत्र के मसाना गाउं में 200 करोड की आयो वह है बटवारा हमारे देश की बगहुलिक सीमा का बटवारा नहीं बलकि लोगों के दिलों को दिलों और भावनाओं का भी वो बटवारा था बेशक आज देश बहुत आगे बढ़ गया है दुनिया का सलसे बड़ा लोग तंतर और पांचवी सलसे बड़ी अर्थ व विभाजन के दर्द को कभी बुलाया नहीं जा सकता इसी आदम को बनाए रखने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्तिनाथ ने लोक भवन में आयोजित विभाजन विभीशिता स्मृती दिवस पर आयोजित श्रधानजली सभा में कहा कि बांगलादेश में आज डेढ़ करोड हिंदू अस्मिता बचाने को चिल्ला रहे हैं लेकिन दुनिया और भारत के कथित सेकुलरिस्ट के मुहस सिले हुए हैं क्योंकि उन्हें वोट बैंक की चिंता है उनकी मानवी समवेदना मर चुकी है योगी ना कहा कि हम सभी प्रधानमंत्री मोधी के आभारी है जिन्होंने इतिहास के काले अध्यायों से परदा उठा क गलतियों के परिमारजन के लिए रास्ता बनाने का अहवान किया उन्होंने आरोप लगाया कि कथित सेकुलरिस्ट ने आजादी के बाद बांटो और राजकरों की राजनीती को प्रुशाहित किया है इन लोगों ने अंग्रेजों से सत्ता प्राप्त की लेकिन यह भारत की सत्ता का नित्रित तो नहीं कर रहे थे बलकि अंग्रेजों के मानस पुत्तुरों के रूप में इन्होंने सत्ता का संचालन किया उसी का दुष्परिणाम अखंड हिंदुस्तान ने चुकाया के लिए कुहार लगा रहे हैं और दुनिया के मूशिलेवें कि कथित सेकुलरिष्ट भारत के अंदर भी इनके मूशिलेवें एक भी सब दिन का नहीं निकलना है क्योंकि उनको भै है कि अगर इन निरीक कमजोर लोगों की इस पक्समें नोने आवास निकाली ते इनका वोट बैंक किसक जाएगा वोट बैंक की चिंता है लेकिन मानुए संबेदना इनकी मर चुकी है मानो ताके रक्सा के लिए इनके मूँ से एक भी सब्द नहीं निकलने वाला है नहीं निकलेगा क्योंकि इन्होंने आजादी के बाद लगातार उसी प्रकार की राशनीटी को प्रेदित और प्रोसाहित किया उसको लेकर कि आगे बढ़ते रहें ये लगातार बाटो राज करो की उस राजनीटी के तहदे लोग तेस के अंदर कारे करते रहें अंग्रेजों से सत्ता इन्होंने उस समय प्राप्त की ये वास्तों में भारत की सत्ता का नित्रत नहीं कर रहे थे बलकि अंग्रेजों के ही ब्रिटी सर के ही मानस पुत्रों के रूप में इन्होंने भारत की सत्ता को सुरूप में संचालन करना शुरू किया जैसे ब्रिटी सर इस देश के अंदर कर रही थी और आज उसी का दुस्मेणाम या देश लगातार चुकाया है अखंड इंदुस्तान चुकाया है केरेल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने वाइनार्ड जिले में हाल ही में हुए भीशन भूस्खलन में जानकवा चुके लोगों के परिजनों को 6 लाग रुपए का मुआफजा देने की घोशना की है पत्रकार वारता को संबोधीत करते हुए उन्होंने कहा कि 6 लाग रुपए में से 4 लाग रुपए राज्य आपदा राहत कोश से और शेश मुख्यमंत्री आपदा राहत कोश से दिये जाएंगे विजेन ने कहा कि भूस्खलन में आँखें और अंग खोने वाले या 60 प्रतिशत तक विकलांगता का सामना करने वाले लोगों को CMD RF से 75,000 रुपए आबंटित किये जाएंगे जबकि सापदा में 40-60 प्रतिशत तक दिव्यांग होने वाले या कंभी रुप से घायल होने वाले लोगों को 50,000 रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी उन्हें कहा कि जो पीडित किराय के मकान या अपने रिष्टिदारों के साथ रहने का विकल पचुनेंगे उन्हें पुनरवास के लिए किराय की रूप में 6,000 रुपए प्रतिमाह दिये जाएंगे 15 अगस्त सुतंतरता दिवस को लेकर देश भर में हर्शुलास का महोल है जगा जगा पर कारक्रमों का आयजिन किया जा रहा है सुतंतरता दिवस के मौके पर दिल्ली में भव्वे कारकरम का आयजिन किया जाएगा जंडा फेराई जाने के मुद्धे पर दिल्ली के स्वास्थे मंतरी सौराभ भारतवाज ने प्रेस कॉंफरेंस में कहा कि 15 अगस्त को चुनी हुई सरकार का कोई भी मंतरी ध्वज फेराई इससे दिल्ली की जनता का सम्मान होता है उन्होंने कहा कि आजादी का असली मतलब यही है कि चुने हुए प्रतिनिती देश और राज्य चलाएं ना कि खोपे हुए लोग देखिए ये बात बहुत ही साधारन बात है कि चाए केलाश के लोत फेराईं चाए आतिशी फेलाईं चाए गोपाल राए फेलाई कोई भी चुना हुआ मंत्री चुनी हुई सरकार का प्रतिनिती अगर जंडा फेराई तो दिल्ली का जो वोटर है उसकी वोट का सम्मान पंदरागस क्या सिग्निपाई करती है पंदरागस का मतलब ही है कि चुने हुए लोग देश और राज्य चलाएं लगाए हुए लोग जैसे वाइसरों लगाए जाते थे अंग्रेजों के समय में वाइसरों थोपे जाते थे अंग्रेजों के समय पे ऐसे लगाए हुए थोपे हुए लोग ना करके चुने हुए लोग जो है जंडा फेराई वही आजादी का असली मतलब है पंजाब में शिरोमनी अकाली दल को बड़ा जटका लगा है बंगा विधान सबा हलके से दो बार के लगातार विधायक डॉक्टर सुक्विंदर सुक्षी ने अकाली दल को अलविदा कह दिया है और आम आदमी पार्टी का दामन थाम लिया है चंडिगट में सीम भगवंत मान ने प्रेस कॉंफरेंस बुलाकर सुक्विंदर सुक्षी की आम आदमी पार्टी में जॉइनिंग कराई इस दोरान आम आदमी पार्टी के संगठक महासचेव संदीफ पार्ठक की भी मौजूद दी रही वहीं साथ में पार्टी के और नेता भी मौजूद थे विधायक सुक्विंदर सुखी के साथ उनके साथी समर्थक भी आम आदनी पार्टी में शामिल हुए है CM ने सभी को पार्टी में मान बख्षने की बात पही है वे आम आदमी पार्टी में शामिल होने के बाद बंगा विधायक डॉक्टर सुखिंदर सुख्षी ने कहा कि मैंने सीम भगवंत मान की नीतियों और बंगा हलके की विकास के लिए आम आदमी पार्टी जोइन की है पार्टी के साथ पूरी वफादारी के साथ काम करेंगे अकाली दल छोड़ने पर सुखी ने कहा कि उन्हें अकाली दल या सुख्वीर बादल से कोई समस्या नहीं है वे अकाली दल के मान से ही दो बार विधायक बने हैं लेकिन अब वे सोचते हैं कि बंगा हलके के विकास के लिए सीम भगवानतमान के नितितों में आम अदमी पार्टी से जुगना चाहिए ताकि बंगा हलके में विकास के काम हो सके और लोगों को सहूलियत में मिले उननों शाहिए दूसे में जोओनी बंदी और अज मैं मानने सूस करें कि मैं आमावी पार्टी दा एक स्पाई गण जा रहे हैं मैं उस हलके दौना जिथे शिःदे अथ से जृदी पेंडा पार्टी से ने सभाटी से बाड़ा कारन डिया जो टो में सीहें साथ हमने किगया कि कि शीःद अधसी जरी उस सूच तर्थ हमता उसे सॉच तो कि 지금은 कii सांध गखें कॉलिज बनाओं कि ताइना ने बिदावनेनी हेजिटेशन उसे मिले किया कि मैं इस तर्थी ते मेरी कॉलिज जुरूर बनाओंगा मैं समय नहीं नहीं कि इस तरह दे सीम ना इस तरह दे पार्टी ना काम कीता जा सकता बांगलादेश में अंतरिम सरकार का गठन हो गया है इसके बावजूद बांगलादेशी नागरीक अवैद रूप से भारत में प्रवेश करने की लगादार नाकाम कोशिशे कर रहे हैं मंगलवार शाम पुलिस के अधिकारियों ने अगरतला रेलवे स्टेशन से 16 बांगलादेशी नागरीकों को हिरासत में लिया है बताते चलें पकड़े गए व्यक्तियों में 13 पुरुष और 3 महिलाएं शामिल है हालांकि पकड़े गए लोगों में से 3 गैर कारूनी गतिवी धियों में शामिल बताया जा रहे हैं सानिय पुलिस ने पकड़े गए लोगों को हिरासत में ले लिया है साथ ही अगरतला सरकारी रेलवे पुलिस स्टेशन में विभिन कानूनी धाराओं के तहत मामला भी दर्ज किया गया है और इन्हें अदालत में पेश किया जाना है